चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद उसके बगल में जो बेल का आइकन है, प्लीज़ आप इसे ज़रूर प्रेस करें। साथ ही साथ आल पर प्रेस करें ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं NAMRata BHADAURIAIndian YouTuber और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी खांसी जुकाम का एक घरेलू उपाय। ये इस रेमेडी को जो आप देख रहे हैं वीडियो में, इस रेमेडी को अगर आपने ले लिया तो आपके अगर छाती में बलगम भी जमा है तो वो भी निकल जाएगा, जुकाम अगर आपको तो जुकाम भी सही हो जाएगा, और अगर आप दमा के पेशेंट हो तो दमा भी सही हो जाएगा। आप इस नुस्खे को लीजिएगा, आप खुद देखिएगा इसका रिजल्ट। इसका रिजल्ट आपको मात्र पहले दिन में ही यानी पहली खुराक में ही मिल जाएगा। अगर आपको कितनी भी भयंकर सर्दी जुकाम है, आप इसको लीजिए, खांसी भी कितनी भयंकर हो, इससे तुरंत आराम मिलेगा, then there. तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। कैसे मैंने रेमेडी तैयार की है, वीडियो आप पूरा देखिएगा। वीडियो पसंद आए लाइक कर देना, अपने दोस्तों में शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो सबसे पहली सामग्री यहाँ पर हमें चाहिए ये अदरक। आप अदरक ले लीजिए, ये करीबन मैंने एक से दो इंच का अदरक का टुकड़ा लिया है। अदरक को आप अच्छे से पानी से क्लीन कर लें और क्लीन करने के बाद में आप क्या करें, इसका छिलका बिल्कुल ना उतारें, आप इसका छिलका बिल्कुल ना हटाएं और मतलब पानी से अच्छे से साफ कर लें और इसको आप कद्दूकस कर लें। दोस्तों, आज की जो रेमेडी है, बस आप इसको यूज करना। आप जब पहली खुराक ही लेंगे आपको then there आराम मिलेगा, कितना भी भयंकर जुकाम हो। तो इस तरीके से आप इसको कद्दूकस कर लीजिए। तो यहाँ पे मैंने सारा अदरक कद्दूकस कर लिया है। अब इस अदरक का हमें चाहिए जूस। तो आप किसी भी प्रकार से जूस निकाल सकते हैं। आप चाहें तो पेस्ट बनाकर जूस निकाल लें या आप इस तरीके से कद्दूकस करके जूस इसका निकाल लीजिए। तो यहाँ पे मैंने इस तरीके से जूस निकाल लिया है। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे करीबन दो चम्मच जूस निकल आया है। आप इस टाइप से अगर चाहें तो थोड़ा ज़्यादा भी जूस निकाल सकती हैं। अब इसमें जो आपका जो मैं बता दूं, ये जो बचा हुआ अदरक है इसको आप बिल्कुल ना फेंकें, इसको आप किसी चाय वगैरह में यूज कर लें, ये भी अच्छा अदरक है। अब इसके बाद में आपको क्या करना है, ये जो मैंने जूस निकाला है इसको मैं अभी एक साइड रख दूंगी और इसका मैं आपको बताऊंगी कि इसका हमें करना क्या है। इसके लिए अब हमें दूसरी सामग्री इसमें चाहिए काली मिर्च। काली मिर्च के करीबन आठ दस दाने आप ले लीजिए इस तरीके से, और दस दानों को लेकर के आप पाउडर बना लें। देखिए, अगर आपको जल्दी फ़ायदा लेना है तो आप घरेलू चीज़ों का यूज करें।
आप इस तरीके से काली मिर्च को लीजिएगा और कूटने में कूट लीजिए। जैसे वो जो अदरक कूटने वाला होता है, इस तरीके से आप कूट करके इसका पाउडर बना लें। अगर आप मार्केट का पाउडर लेंगे तो दोस्तों मिलावट तो होती ही है मार्केट की चीज़ों में। आप घरेलू चीज़ों को कूट करके इस तरीके से पाउडर बनाएंगे, जल्दी जल्दी फ़ायदा मिलेगा। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने पाउडर बना लिया है काली मिर्च का। अब हमें करना क्या है, जो ये अदरक का जूस है इसको हमें कर लेना है हल्का सा गुनगुना। आप बस तुरंत रखिएगा, बस हल्का गुनगुना हो जाए ऐसे ही उतार लें गुनगुना होने पर। अब इसमें आप डाल दीजिए ये काली मिर्च का पाउडर। काली मिर्च का पाउडर डालने के बाद इसको आप अच्छे से मिक्स कर लें और इसको मिक्स करने के बाद में अब इसमें हम एक चीज़ और ऐड करेंगे, वो है हनी यानी कि शहद। आप करीबन एक चम्मच इसमें आप शहद डाल दीजिए। और दोस्तों इस नुस्खे को बच्चे, बूढ़े, जवान कोई भी ले सकता है, हर उम्र के लोग इसको ले सकते हैं, सभी लोगों को फ़ायदा मिलेगा। तो इसमें आप एक चम्मच शहद डाल करके इसको आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए। लीजिए दोस्तों, ये हो गया आपका सर्दी जुकाम खांसी के लिए बहुत ही रामबाण अचूक नुस्खा तैयार। कितनी भी भयंकर खांसी हो, आप देखना, आप इसको खाइएगा, मात्र एक चम्मच खाएंगे ना तो आप खुद देखना इसका कमाल। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा इसमें हम डालेंगे ब्लैक सॉल्ट यानी कि काला नमक। हाँ, बहुत से लोग ये कमेंट करते हैं कि मैम यहाँ पे काला नमक नहीं मिलता है, मैं बाहर से हूँ, तो प्लीज़ जिन लोगों को काला नमक ना मिले तो कोई बात नहीं है, काला नमक स्किप भी कर सकते हैं। आप मात्र काली मिर्च और अदरक का जूस और शहद ले सकते हैं, वो भी आपको फ़ायदा मिले करेगा। तो आप इस तरीके से ये देखिए रेमेडी बनके तैयार हो गई है। अब अगर किसी छोटे बच्चे को दे रहे हैं तो आप मात्र ये आधा चम्मच इस टाइप से दे दीजिए, यानी चटा दीजिए। और अगर कोई बड़ा ले रहा है, किसी बड़े को दे रहे हैं, बड़े बूढ़े को दे रहे हैं या जवान को दे रहे हैं, तो आप इस तरीके से एक चम्मच भर करके इसको आप लीजिएगा। अब आपको इसको लेना कब है, सुबह, दोपहर, शाम, एक दिन में पूरा तीन टाइम आपको इसको लेना है। पहले चम्मच में ही आपको पूरा आराम मिलेगा इसमें। और हाँ, इसको लेने के बाद, इसको चटाने के बाद आप इसको लेकर के चाट लीजिए। दोस्तों जब इस नुस्खे का आप यूज करें आप, तो आप पानी बिल्कुल ना पिएं। आपको करीबन आधे घंटे तक पानी बिल्कुल नहीं पीना है। इससे आपके अगर गले में सूजन है, इन्फेक्शन है, वो भी अच्छा हो जाएगा, गले की खराश ख़त्म, यानी कि आपके जो ये जुकाम में जो बैक्टीरिया हो जाते हैं उन बैक्टीरिया को ये ख़त्म करेगा और इससे आपको तुरंत then there आराम मिलेगा। जो बैक्टीरिया गले में खराश पैदा करते हैं, दर्द पैदा करते हैं, सूजन पैदा करते हैं, उसमें भी आपको आराम मिलेगा। तो दोस्तों आप इस नुस्खे को करीबन तीन दिन तक लगातार यूज कर लें। इसमें कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जो कि आपको नुकसान करे। आप इसको यूज करिएगा। अगर आप दमा के पेशेंट हैं तो करीबन आप इसको पंद्रह दिन तक यूज करिए।
आप देखेंगे आपको दमा में भी आराम मिलेगा। और जुकाम, सर्दी जुकाम वाले वो मात्र तीन दिन। तो चलिए दोस्तों, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए और चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए। मैं मिलती हूँ साथ, तब तक के लिए नमस्कार।